बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal NandLal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति Kamal NandLal के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाए। तो दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही विशेष टॉपिक, क्योंकि दिन बहुत खास आने वाला है, बहुत ही खास दिन आने वाला है। और मैं यूं कहूं कि साल का one among the most important festival है, और फेस्टिवल है षटतिला एकादशी। षटतिला, षट का मतलब होता है छह, तिला से संबंध जो है वो तिल का है, और एकादशी जो है वो भगवान विष्णु का वैसे भी बहुत ही विशिष्ट दिन माना जाता है, बहुत विशिष्ट तिथि मानी जाती है। अब षटतिला का क्या मतलब हुआ? छह अलग-अलग तरीके के तिल? नहीं, छह अलग-अलग तिल के प्रयोग। और आज का हमारा जो विषय भी है वो भी बड़ा खास है। षटतिला एकादशी का महा उपाय देगा दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता से छुटकारा। जी हाँ, आइए इस बारे में बात करेंगे। माघ का महीना जो है बड़ा विशेष माना जाता है तिलों के इस्तेमाल के लिए। पूरा महीना जो है वो तिल के प्रयोग का विशेष प्रयोजन है। और माघ के महीने के कृष्ण पक्ष की ग्यारस को षटतिला एकादशी पर्व मनाए जाने का विधान है। इसका उल्लेख मनु, मनुस्मृति में भी दिया गया है, इसका उल्लेख पुलत्स्य ऋषि ने भी किया है, और स्वयं भगवान विष्णु ने देवऋषि नारद से भी कहा है। इसका वर्णन जो है वो नारद संहिता के अंतर्गत भी दिया गया है। षटतिला एकादशी पर छह प्रकार से तिल का प्रयोग किए जाने का विधान है, इसी कारण इसे षटतिला कहते हैं। षटतिला एकादशी शब्द भी इसी वजह से ही कहा गया है। षटतिला एकादशी पर तिल के उबटन से, पहला प्रयोग है यह, षटतिला एकादशी पर तिल के उबटन से शरीर को रगड़कर साफ किया जाता है। दूसरा प्रयोग, षटतिला एकादशी पर तिल युक्त पानी में, यानी कि पानी में काले तिल मिलाकर स्नान किया जाता है। षटतिला एकादशी पर पंचामृत में काले तिल मिलाकर नारायण का अभिषेक यानी तिलोदक कराया जाता है या तिल से अर्चन किया जाता है विष्णु सहस्त्र नाम से। षटतिला एकादशी पर नारायण के निमित्त काले तिल से हवन किया जाता है।
षटतिला एकादशी पर गरीब लोगों में काले तिल का दान किया जाता है और षटतिला एकादशी पर तिल और गुड़ से बने व्यंजनों का भोजन किया जाता है। तो इस छह प्रकार या इस छह रूपों में तिल के प्रयोग को ही षटतिला कहते हैं। और भगवान विष्णु ने स्वयं नारद मुनि को षटतिला एकादशी का महात्म्य बताया था। पुलत्स्य ऋषि ने दलभ्य ऋषि को षटतिला एकादशी का विधान बताया था। षटतिला एकादशी पर भगवान विष्णु के निमित्त गंध, पुष्प, धूप, दीप, तांबुल से विष्णु का षोडश उपचार पूजन किया जाता है, सोलह अलग अलग तरीके से। और षटतिला एकादशी पर भगवान विष्णु के निमित्त तिल साबूदाने की खिचड़ी का भोग लगाकर रात्रि में 108 बार विष्णु के मंत्रों से हवन करना चाहिए, ऐसा विधान दिया गया है। और षटतिला एकादशी पर भगवान विष्णु के विशेष पूजन व्रत और उपायों से अपार धन की प्राप्ति होती है। देखिए, अब आजकल के प्रयोग में एक आम व्यक्ति के लिए ये छह चीज़ें करना भी बड़ा मुश्किल है। तो आपको एक ऐसा उपाय बता देते हैं जिसे करने से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता से छुटकारा मिल जाएगा। क्या करें आप? देखिए, इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण के निमित्त काले तिल, सिक्का और नारियल ले लीजिए और अंजलि में लेकर इसे भगवान लक्ष्मी नारायण पर चढ़ाइए और ये जो चढ़ी हुई सामग्री है किसी गरीब मजदूर को दान दे दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, ओम लक्ष्मी पतये नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता निश्चित दूर होगी। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहे astro tak. इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।